गुर्दास्पुर शहर में दिन देहाडे चोरोने मार्किट कमेटी गुर्दास्पुर के अंदर अकाली दल पार्टी के ब्लॉक समिती के चेर्मेन की गाड़ी को बनाया निशाना गाड़ी का शीशा तोड़ कर 6 लाक रुपे की नगदी लेकर हुए फरार मौके पर पहुँची पुलिस पार्टी कर रही है जांच डाग स्पॉट और फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट्स की टीम को भी जांच के लिए बुलाया गया है वही ब्लॉक समिती के चेर्मेन फर्बिंदर सिंग ने बताया कि वो किसी नीजी काम के लिए कैनरा बैंक से 6 लाक रुपे निकाल कर लाये थे लेकिन कुछ काम से वह मार्कीट कमेटे गुर्दासपूर में पहुँचे वहाँ उन्होंने अपनी गाड़ी खड़ी कर दी लेकिन जब वो 5-7 मिनट बाद गाड़ी के पास पहुचे तो गाड़ी का शीशा तूटा हुआ था और गाड़ी के अंदर से 6 लाक रुपे गायब थे वही इस घटना की जानकारी देते हुए ऐसा चोविश्मनात ने बताया कि हमें जानकारी मिली थी कि ब्लॉक स्मिती के चेर्मेंग की गाड़ी से 6 लाक रुपे की नगदी चोरी हो गई है इसकी जानकारी मिलते ही हमने घटना स्ताल पर पहुच का जान शुरू कर दी है चोरो को पकड़ने के लिए डॉक स्पोर्ट और फिंगरप्रेंट एक्सपर्ट्स की टीम की सहायता भी ली जा रही है बरिंदर सिंग और फैपी पाड़ा था कि मेरना पैसे कड़ा ही में 6 लाक रुपे कैन रहा है बैंक जो आगे पाई तो 7 मेंट लिए थे आया वाँ मार्क प्रमिटी दफतर के से निजी काम लई ते मेरी गड़ी दा ड्राइवर साइट दी लेफ्ट साइट दा शीहा तोड़के पैसे कड़ ले है उसी मोके थे आए हैं यह जड़ी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कीती है फेयर लोज होगी है डाउस कार्ड फिंगरप्रिंट ते होगर सीने असर मोके थे एने एक से एक परना साथी कोशी है कि यह जड़ी जड़ी ट्रेस ओड़ कीता ज़़ा गुर्दास पर से हेमन दंदा की रिपोर्ट नैशनल बास के लिए